Hello friends, welcome to side effect channel. अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, स्पेशली फॉर TISSNET। तो बहुत ज़्यादा डिमांड थी TISSNET 2019 की कट ऑफ के बारे में, तो मैं आज आपसे कुछ वीडियो में कट ऑफ शेयर कर रहा हूँ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए और नेक्स्ट ईयर जो स्टूडेंट अप्लाई करेंगे उनके लिए। तो इससे पहले मैं बता दूं, ये एग्जैक्ट कट ऑफ है ना, एक मार्क्स कम ना एक मार्क्स ज़्यादा, जो कट ऑफ गया था वही कट ऑफ है। अब रही बात, ये तो ऑफिशियली शेयर नहीं किया जाता, ये सभी को पता है, कट ऑफ शेयर नहीं किया जाता या कौन टॉप किया TISSNET में, ये सब शेयर नहीं किया जाता है टिस की तरफ से। तो ये कट ऑफ का क्रेडिट जाता है जो भी मुझसे शेयर किए हैं, जो 399 का पीडीएफ लिए थे, जो सिलेक्शन पाए हैं, जो पीडीएफ पढ़ के जो मेरा, तो उन्हीं को ये क्रेडिट जाता है, क्योंकि वही लोग आपके बेनिफिट के लिए शेयर किए हैं मुझसे, ठीक है। जो आपने आने वाले जो भी कोर्सेज में अप्लाई करोगे 2020 में, तो कट ऑफ जानना बहुत ज़रूरी है, तो उनके लिए ही आपके लिए शेयर किए। तो मैं भी thank you करना चाहता हूँ उनके लिए जो आप लोगों के बारे में सोच रहे हैं, जो 2020 के लिए अप्लाई कर रहे हैं, उन, उन लोगों का बहुत सारे स्टूडेंट का पर्सनल इंटरव्यू हो चुका है और किन्हीं किन्हीं का बाकी भी है, जैसे हैदराबाद कैंपस गुवाहाटी में। तो सारे का कट ऑफ मैं लाऊंगा। स्पेशली पहले मैं आप पांच कोर्सेज के आपके बारे में बता रहा हूँ कट ऑफ, तो वो जान लो सबसे पहले। तो और एक बात बताना चाहता हूँ कि 2019 का जो कट ऑफ है वो एग्जैक्ट 2020 में नहीं, ऐसा कोई गारंटी नहीं है कि 2020 में भी यही कट ऑफ रहेगा, ठीक है। तो 2020 में चेंज भी हो सकता है, क्योंकि ये फुल्ली डिपेंडेंट है कि क्वेश्चन पेपर कैसा आया था, ठीक है। अगर क्वेश्चन पेपर 2020 का अगर इजी आता है तो कट ऑफ और भी हाई जा सकता है। अगर 2020 का कट ऑफ, अ, जो मतलब क्वेश्चन अगर हार्ड आता है तो कट ऑफ डाउन भी जा सकता है। तो ये मत सोच के चलना कि जो ये कट ऑफ अब मैं बता रहा हूँ 2019 का वो सेम कट ऑफ रहेगा 2020 का। एक दो मार्क्स चेंजेस होते ही रहते हैं एवरी ईयर, तो हाई भी जा सकता है, पाँच marks, seven, five to seven marks भी हाई जा सकता है, ऐसा कुछ नहीं है। एटी प्लस भी गया हुआ है TISSNET का कट ऑफ, ये मैं बता दे रहा हूँ। तो सबसे पहले बात करेंगे जो कट ऑफ क्या क्या गए थे, तो उनके बारे में जानते हैं। तो कट ऑफ कोर्स ये कोर्स है और ये कट ऑफ़ है जनरल, ठीक है, जी एन जनरल है, ई डब्ल्यू एस जो इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन जो आया है, जो जनरल कैटेगरी के जो वीकर सेक्शन है उनके लिए है, OBC, S C, S T and A F. A F क्या है? आर्म्ड फोर्स कैटेगरी। और एक कैटेगरी होता है कश्मीरी माइग्रेंट, तो उनका एक भी स्टूडेंट का मेरे पास कोई डाटा नहीं है, जो इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो मैं उनके बारे में नहीं बता रहा हूँ या लिखा ही नहीं हूँ, क्योंकि उनके बारे में डिटेल मेरे पास है ही नहीं। तो कश्मीरी माइग्रेंट बोलकर भी एक रिजर्वेशन होता है, स्टूडेंट को रिजर्वेशन मिलता है अगर आप कश्मीरी माइग्रेंट हो तो, ठीक है। तो क्लियर हो गया सब। अब चलिए कट ऑफ पे चलते हैं। तो H R M and L R यानी कि human resource management and labour relation, one of the best course of T I S S, और maximum 80 to 90 percent student इसके लिए अप्लाई करते हैं एवरी ईयर। तो सबसे पहले आपको कट ऑफ भी जानना जरूरी है, क्योंकि मैं बता दूँ बहुत सारे स्टूडेंट को कट ऑफ मालूम नहीं रहता, लेकिन अप्लाई किए जाते हैं, किए जाते हैं, एच आर एम में भर देते हैं एच आर एम के, लेकिन आपको कट ऑफ जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप कट ऑफ को जान लिए तो आप अपने आप को समझ जाओगे कि आपको कितना मेहनत करना है। ये हंड्रेड में से सेवेंटी फाइव लाने के लिए कितना आपको ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है, ठीक है। तो आपको कट ऑफ जानना ज़रूरी है। तो ये हंड्रेड मार्क्स का एग्जामिनेशन होता है, लेकिन एक बात और भी है कि नो नेगेटिव मार्किंग होती है, और बहुत अच्छी बात है उनके लिए। तो कट ऑफ गया था जनरल का सेवेंटी फाइव, ओके, जनरल का कट ऑफ गया था सेवेंटी फाइव, ईडब्ल्यूएस का गया था सेवेंटी, ओबीसी का गया था सिक्सटी एट और एससी का गया था सिक्सटी फोर एंड एसटी का कोई अभी इंफॉर्मेशन नहीं आया है, या कोई भी स्टूडेंट मेरे एसटी के नहीं थे तो इंफॉर्मेशन मुझे प्रोवाइड नहीं हुआ है। तो ये मैं बता दूं सबसे पहली बात कि कैसे जाने, जनरल का कट ऑफ सबसे हाई जाता है और एसटी का जो कट ऑफ होता है, जो शेड्यूल ट्राइब का, वो सबसे लो जाता है, याद रखना, एसटी का जो जाता है। तो जनरल का 75 है, तो आप कंपेयर भी कर सकते हो, अगर हाईएस्ट जान गए तो आप लोएस्ट को जानने की ज़रूरत नहीं है, लोएस्ट आप जितना हाई लाओगे तो आपका सिलेक्शन को भी अच्छा प्रभाव पड़ेगा। तो आप कटअप की मत सोचो कि कटअप केवल क्लियर करना, आप सिलेक्शन के बारे में सोचना, तो जितना हाई ला सको उतना ही अच्छा है आपके लिए। तो 75 सबसे ज़्यादा कट ऑफ जनरल का जाता है और एसटी सबसे लो जाता है, ठीक है। तो 64 और एएफ जो आर्म्ड फोर्स कैटेगरी है उनका है 71 एचआरएम का, ओके। अब आते हैं डीएस। तो डीएस क्या है? ये है डेवलपमेंट स्टडीज। तो डेवलपमेंट स्टडीज कौन सा कैंपस है ये? ये है मुंबई कैंपस का जो मैं कट ऑफ शेयर कर रहा हूँ। दो प्रोग्राम होती है, एक हैदराबाद कैंपस में भी डेवलपमेंट स्टडीज होता है, लेकिन उनका कट ऑफ बहुत लो है, मुंबई कैंपस के मुताबिक। तो ये मुंबई कैंपस का है, याद रखना फ्रेंड्स। तो मुंबई कैंपस का मैं आपसे कट ऑफ़ शेयर कर रहा हूँ डेवलपमेंट स्टडीज़ का। तो डेवलपमेंट स्टडीज़ का मुंबई कैंपस का कट ऑफ़ गया था जनरल का 70, ओके, ईडब्ल्यूएस का गया था 62, ओबीसी का गया था 61, एस एससी का गया था 55 एंड एसटी का अभी तक कोई इंफॉर्मेशन नहीं है मेरे पास। और ये मैं बता दूँ कि एससी से थोड़ा कम रहता है एसटी का कट ऑफ, ये जान लो। एससी जो शेड्यूल कास्ट है उनसे थोड़ा कम रहता है एसटी का, ओके। तो इनसे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि 50 के थोड़ा कम ही होगा, 50 के अराउंड होगा ये भी। और एएफ जो आर्म फोर्स की थी डेवलपमेंट स्टडीज वो है 60। तो ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स है और बहुत ही ज़्यादा डिमांड है इस दोनों कोर्सेज का। अब आते हैं जीएल। जीएल क्या है? ग्लोबलाइजेशन एंड लेबर, ठीक है, MA in globalisation and labour का कोर्सेज है। इनका जनरल का कट ऑफ गया था 71, ओके, जनरल की कट ऑफ गई थी 71। ईडब्ल्यूएस की इंफॉर्मेशन नहीं है मेरे पास। ओबीसी का है 64, ओके, एससी का है 60, ओके, एससी का है 60 और एसटी का है 56। जैसा कि मैं आपको बताया था अभी कि एससी का 56 है और जनरल का 71 है, तो 71 सबसे हाई, एसटी का सबसे 56 सबसे लो। तो आप देख सकते हो कि एससी से थोड़ा कम रहता है एसटी का और सबसे लो भी जाता है cut off. And arm force का अभी तक कोई डिटेल नहीं है मेरे पास। अब आते हैं M H A, master in hospital administration. तो ये भी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कोर्स है और बहुत ज़्यादा डिमांड है इसका, मास्टर इन हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन का। तो जनरल का कट ऑफ गया था दिस ईयर, वो था 61, ओके, ईडब्ल्यूएस का गया था 54, 54 गया था, ओबीसी का गया था 49, एससी का गया था 47, एसटी की कोई इंफॉर्मेशन अभी नहीं है एंड आर्म फोर्स की भी इंफॉर्मेशन नहीं है। Okay, master in hospital administration का हो गया। अब आते हैं डीएम यानी कि डिजास्टर मैनेजमेंट। डिजास्टर मैनेजमेंट एक यूनिक कोर्स है टिस की, तो जो भी इंटरेस्टेड रहते हैं वो अप्लाई करते हैं। आने वाले दिनों में ये जान लो कि कट ऑफ क्या है। जनरल की कट ऑफ है 58, ईडब्ल्यूएस की है 48 एंड ओबीसी का है 45। तो एस सी एस टी की इंफॉर्मेशन नहीं है एंड आर्म्ड फोर्स की भी इंफॉर्मेशन नहीं है। तो जो भी मैं बता दे रहा हूँ, सबसे पहले तो सबका जनरल का कटअप मेरे पास है, सभी स्टूडेंट का जनरल का कटअप मेरे पास है इन पांचों कोर्सेज का। तो देख सकते हो कि जनरल की कटअप 75, 70, 71, 61, 58, तो ये सबसे हाईएस्ट कटअप जाती है। तो हाईएस्ट और इन्हीं के मुताबिक आप जो भी अदर कैटेगरी होंगे उनका लो ही रहेगा, जैसे कि E W S, O B C, S T, S C. तो आपको केवल कट ऑफ क्लियर करने के बारे में नहीं सोचना है, आपको सिलेक्शन के बारे में सोचना है। कट ऑफ क्लियर तो बहुत सारे स्टूडेंट करते हैं, आपको मालूम नहीं हो, और बहुत कम सीट होता है जो 2020 वाले बैच वाले देख रहे हो, बहुत ही कम सीट होती है। और कट ऑफ क्लियर करने से केवल नहीं होता है, कट ऑफ से आप कितना ज़्यादा हाई ला रहे हो वो भी बहुत अच्छा रहता है आपके सिलेक्शन के लिए। तो आने वाले वीडियो में पार्ट टू भी आएंगे, पार्ट थ्री भी आएंगे। कट ऑफ की ये कंप्लीट नहीं है, और भी मुझे जो जो इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको मैं शेयर करते जाऊंगा। ये केवल पांच कोर्सेज के, अगले वीडियो में और भी कोर्सेज रहेंगे तो आपसे मैं ज़रूर शेयर करूंगा। तो ओके फ्रेंड्स, thank you. इसी तरह मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो लाते रहूँगा।